नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. खबर मौसम से जुड़ी है, जहां मौसम का ताजा हाल लेकर हम हाजिर हो गए हैं। राजधानी patna समेत पूरे Bihar में मौसम का मिजाज पूरी तरीके से बदल चुका है। लोगों को गर्मी से राहत मिल रही है, तो वहीं दूसरी ओर मौसम विभाग ने मौसम को लेकर और भी जानकारी दी है। mausam vibhag की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में मौसम एक बार फिर से करवट लेने वाला है और लोगों को गर्मी का एहसास आने वाले दिनों में होने वाला है। अगर हम बात अभी की करें, Bihar के तमाम जिलों की करें, तो Bihar के तमाम जिलों में येलो Alert जो है वो mausam vibhag की तरफ से जारी किया गया है। Bihar के अलग-अलग हिस्सों में लगातार बारिश देखने को मिल रही है और बारिश होने के कारण टेम्परेचर में काफी कमी आई है और इससे लोगों को लू और उमस भरी गर्मी से भी राहत मिल रही है। आने वाले दिनों में मौसम का हाल क्या कुछ रहने वाला है, Bihar के किन-किन जिलों में बारिश आने वाले दिनों में होने वाली है, ये सब कुछ हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। का मौसम अभी बदला हुआ है। प्रचंड गर्मी के बाद मौसम का मिजाज बदल गया है और आंधी और बारिश का दौर शुरू हो गया है। पिछले कुछ दिनों से हल्की और तेज बारिश से कई जगहों पर दस्तक दी है। सूबे का अधिकतम तापमान अचानक से तेजी से लुढ़क कर पारा सामान्य से 10 डिग्री तक पहुंच गया है। लोगों को गर्मी की मार से राहत मिली है। अभी मौसम में अधिक बदलाव की संभावना नहीं है। अगले 1 से 2 दिनों तक मौसम का मिजाज कैसा रहेगा, इसकी जानकारी mausam vibhag की ओर से दे दी गई है। patna में बारिश से लोगों को गर्मी से राहत मिली है। इन दिनों राजधानी का मौसम काफी ज्यादा सुहाना बना हुआ है। 2 दिनों में हल्की बारिश होने से लोगों को गर्मी से राहत मिल चुकी है। शुक्रवार को शहर का न्यूनतम तापमान जो है वो 22.8 डिग्री सेल्सियस रहा, वहीं अधिकतम तापमान 33.3 डिग्री सेल्सियस रहा, जबकि हाईघाट, दरभंगा, अररिया, बाढ़, खगड़िया, पूसा इन जगहों पर हल्की बारिश हुई। mausam vibhag ने कल यानी रविवार तक शहर में बारिश की संभावना जताई है। गया में भी मौसम ने करवट ले लिया है। पिछले 5 दिनों में 10 डिग्री लुढ़कने से अधिकतम तापमान के बाद मौसम फिर गर्माहट में आ गई है। 4 डिग्री सेल्सियस का पारा चढ़ चुका है। mausam vibhag के मुताबिक गुरुवार को 2 मिलीमीटर बारिश हुई है। शनिवार को मौसम साफ नहीं रहने के संकेत हैं, साथ ही छिटपुट बारिश होने की संभावना है। शुक्रवार को न्यूनतम पारा 36.5 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम पारा 23.1 डिग्री सेल्सियस रहा है, जबकि गुरुवार को अधिकतम तापमान 32.1 डिग्री और न्यूनतम तापमान 24 डिग्री सेल्सियस रहा है। शुक्रवार को सुबह में आसमान में छिटपुट बादलें जो हैं वो छाई रही हैं। mausam vibhag ने थोड़ी नरमी रही पर दिन में चढ़ते ही कड़ी चिलचिलाती धूप खिलने के साथ उमस भरी गर्मी का भी एहसास होने लगा है। तो आप देख सकते हैं mausam vibhag की तरफ से गया जिले को लेकर भी जो जानकारी दी गई है उसमें बताया गया है कि गया का जो मौसम है वो अचानक से बदलने वाला है। लोगों को गर्मी का एहसास आने वाले दिनों में होने वाला है। बात मुजफ्फरपुर की करें तो मुजफ्फरपुर में बारिश जो है वो ज्यादा देखने को मिल रही है। मुजफ्फरपुर के टेम्परेचर में काफी ज्यादा गिरावट दर्ज हुई है। ऐसे में मुजफ्फरपुर के लोग जो है वो गर्मी से काफी ज्यादा उन्हें राहत भी मिली है। आने वाले दिनों में मौसम का हाल क्या कुछ रहने वाला है, Bihar के किन किन जिलों में मौसम का मिजाज बदलेगा, हम आपको सब कुछ अपने इस वीडियो में अपडेट करते रहेंगे। फिलहाल के लिए मौसम में इतना ही।